सब्सक्राइब प्यारे दोस्तों याद रहें इस वीडियो में आप देखेंगे सीटेट से जुड़ेश्वी महतपुर्ण प्रस्ण जो कि आप टेक वर्ड के सहारे से आप आंसर क्वेश्चन को तुरत सॉल्व कर सकते हैं और आंसर भी आप निकाल सकते हैं तो वीडियो के अंदक बने रहें प्यारे दोस्तों आप अपना कॉपी कलों को खोलें और अच्छी तरह से नौट करें वीडियो को देखने से आप उतना सीखेंगे नहीं जितना आप नौट्स को त्यार करेंगे तो आपका सीटिट का एकजाम काफी नजदी आ चुकी है अब हमें क्या कर पढ़ने का तो समय खतम हो चुका है और अब हम पढ़ाई नहीं कर पाएंगे और नहीं पढ़ाई कर पाने के कारण में आपके 75 नमर छूट जाएंगे तो 75 नमर इस वीडियो से आपको मिलने वाले हैं तो कैसे मिलेगा आईए हम क्लास की सुरुआत करते हैं अच्छी तरह हुए तो फस्ट टेइग वड़को देख रहे हैं बाल केंद्रित सीक्षा यान यह बाल केंद्रित सीक्षा जो है अगर आप का स्टी देखेंगे तो उसमें भी काम आएगा घर अप हिंदी का ग्याम लिख रहे हैं तो उसमें भी काम सीक्षा च्चारियों से देखेंल agreement इं रहे तो आपका टी हूँ सभी रहता है इससे आप याद हिए में जदे आपका बाल किंद्रित यागा अगर आपका आपका सही हो गया अगर आपका केला आई खेल गहाँ आफडर लगा देंगे और दूसरे सब्जेक्पट में आ रहाई तो उसे भी आर》 लगा देंगे और CDP में जदी आ रहा है तो उसको भी लगा देंगे तो ये अंसर आपके लिए सही हो जागा प्यारे दोस्तों याद रहे हैं इस तरह से आप अपना टेगवर्ड को यूज करेंगे यहाँ देखे जदी आप बाल केंदरित सिक्षा को देखते हैं तो आपके पास मैत का जो एक्जाम होगा एक नमर यहाँ से मिलेगा EBS का नमर है पेपर देने तो उससे भी आपको आएगा उसके बाद देखा जाए इंग्लिस का दे रहे हैं तो इंग्लिस में भी ये बाल केंदरित सिक्षा को आएगा तो वह भी आप दे सकते हैं तो उसके बाद आप देखेंगे हिंदी में आ गया तो हिंदी से भी आप question को देख सकते हैं तो इस तरह से अगर देखा जाए तो यहाँ देखे एक दू तीन चार नमर का आप बाल केंदरित सिक्षा को जिस भी आप्शन में आपका रहेगा अगर वह option में सही करते हैं तो आपको एक नमर प्रापत हो जाएगा अब चलते हैं antrikadilna जिसह भी option में आपको antrikadilna दिखाए दे टू वह आपका positive take 맞 होता है वह आपका answer आपके लिए सही रहता है उसके बाद है करके सिखना प्यारे दूस्तों याद रहे कोस्टन कोई भी लंबा चुड़ा रहे उससे आपको कोई मतलब नहीं है लेकिन सवाल है कि option option में जदी आपके पास करके सिखना रहे तो वो option आपके लिए 100% सही रहता है उसे आंग कर मूल के आप उसे लगा देंगे चाहे आप EBS का एक्डियाम लिख रहे या आप मैत का लिख रहे या आप हिंदी का लिख रहे या आप दुसरे subject का लिख रहे तो यह स्ट्रा चीश को आप देखकर आप अपनाा आंसर को बिना पढ़े हुए एक सब्ता भी नहीं है समय तीन दिन के अंदर आप 75 नमर को प्राप कर सकते हैं और बाकी नमर जो जितने हैं एक CDP का question 15 नमर का रहता है आपको बता दें कि एक subject में 15 नमर का CDP रहता है और 15 नमर का theory रहता है खूल मिला के 30 नमर को रहा पुछा जाता है तो 15 नमर यसी take word से question को पूछे जाते हैं जो आप जल्दी से अभी याद कर लें अब चलते दुसरा take word अंता किरिया जिस भी option में आपको अंता किरिया दिखाई दे उस option को आप करमून के आप उसको सही कर दिजीगा कोई दिकत नहीं है वो 100% सही रहेगा अगर रहे वीवीदता तो अगर वीवेता की बात अगर किया जाए तो अगर option में वीवेता हो तो उस option को भी आप positive मानेंगे इस चिशको याद रखेगा अब चलते हैं दूसरा take word पर समावेसिक सिच्छा समावेसिक सिच्छा में क्या होता है कि एक दूसरी बच्चे आपस में मिलकर पड़ते हैं चाहे वो किसी जाती धर्म से हो उससे मतलब नहीं है चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो तो दूनों को क्या करते हैं क्रूजिंग एजुकेशन के साथ उसको जोड़ देते हैं तो वो क्या होता समावेसिक सिच्छा होता है तो इस तरह से अगर take word आपको दिखाई दे तो समावेसिक सिच्छा अगर रहे तो उस option को आप सही किजिएगा जितने भी take word देख रहे हैं प्यारे दोस्तों याद रहे एक्जाम देखे आईएगा उसके बात किईएगा कि आपका कितना अंग इससे प्राप्त हुआ 100% नमर इससे आपको प्राप्त होगा यह अगदम गारेंटी के साथ बकार है अब यह देखते हैं सतत और व्यापक मुल्यांकन यह तो take word को अभी याद याद कर लिए और इससे आपका एक नमर नहीं 5 नमर आपको confirm होने वाला है इस चीज़को आप याद रखें सतत और व्यापक मुल्यांकन जिस भी option में रहता है वो option आपके लिए सही रहता है इससे जरूर याद रखें अब बात करते हैं अधिगम के लिए आकलन बच्चे क्या करते हैं सिखने के लिए आकलन करते हैं इस चीज़को याद रखें यह आपके positive take word के रिप में आते हैं तो अधिगम जब भी बच्चे करते हैं अपने learning के लिए अपने activity के लिए अपने daily routine के लिए वो अधिगम करत चीही सीखते हैं तो वो करके सीख रहें तो इसलिए आपका option नमर ये आधिगम के लिए आकलन ये आपका सही रहेगा पूर्व ग्यान बच्चे को जो है बच्चे कुरक आगज नहीं होते हैं वो पूर्व ग्यान उसके साथ एड़ आप रहता है अगर आपके option में पूर्व उपया अपर है आपके option गलत है नहीं ये option आपके लिए सही रहएगा क्योंकि जब ंतक बच्चे गलती नहीं करेंगे तो बच्चे सीख ही नहीं पाएंगे दोस्तों जिस भी option में आपको चाहे हिंदी में आ आप़े देखें या परिवर्तन सील या परगतिसील यह बी क्या है यह आपके पोजिटिव टेग वड़ है तो आपके लिए सही रहेगा अब बात करें लचिला पन और गतिसीलता यह जो शिक्षा में दिया जाता है यह आपके लिए सही रहता है इसकी बात करें रचनावाद और स्रीजनातमक तो यह बी ऑप्शन जो हैं यह काफी पोजिटिव टेग वड़ हैं दोस्तों इसे याद जरूर रखें इसमें से आपको दोस्तों पचेतर नमर अच्छी नमर इसी से आप कभर कर लेंगे यह पूर्ण गारेंटी है आपका तक परियास करना तो परियास करना यह तो जान रहे हैं पोजिटिव टेग वड़ है बच्चे जब तक परियास नहीं करेंगे वो सीखेंगे नहीं तो यह आपके लिए पोजिटिव टेग वड़ है इसे जरूर रखें समायोजन या अनुकुलन समायोजन अनुकुल तो वह आपके लिए सही रहेगा बाकी को काड़ देज़ेगा प्यारे दोस्तों उमीद है आपको अची तरह समझ में आ गया होगा आप चलते हैं कुछ-कुछ NCF 2005 के संदर में कुछ सिधान्थ दिये हैं इसको भी थोड़ा सा देखते हैं NCF 2005 के मारक दर्सी सिधान्थ क्या क्या है दोस्तों इसको जदी याद करते हैं तो आपको कम से कम तीन नमर कनफर्म हो जाएगा याद रखिएगा और पांच विसे का है पांच विसे में दस नमर आपके लिए कनफर्म होगा क्योंकि दो-दोर में की कोस्टन ये NCF 2005 से को पूछे जा रहे हैं तो ग्यान को इसकोली सिक्षा के बाहर के जीवन से जोड़ना होता है ये कौन काता है ये NCF 2005 के मारक दरसी सी धानत काता है आप से कोस्टन को पूछा जाएगा कि ग्यान को इसकोली सिक्षा के बाहर से जोड़ने का उद्देश किस केरिकुलम के अंदर कित किया गया है तो आप बताएंगे NCF 2005 के ताहत किया गया है अगर आपको कहा जाए कि पड़ाहई को रतन परनाली से मुक्त करना किस NCF के दोरान के कहा गया है तो याद रखें ये सभी NCF 2005 की मारक दरसी फियोरी आपको बता रहे है अब बात करें कि पड़ाहई को सिर्फ पाठी पुस्तक सिर्फ पाठी पुस्तक तक सिमित ना रहने दें तो ये क्या है ये आपके NCF 2005 की अवधारना को बताता है इसे जरूरी याद रखें कोस्चन यहां से तो पुछेगा ही पुछेगा यह 100% गारेंटेड है अब है परिच्छा प्रणाली लचिलापन बनना तथा कच्छा को गतिवीधी से जोरना क्या है ये आपके NCF 2005 ब पुछा जाएगा दोस्तों कि NCF 2005 किस पर जोर देता है याज रखेंगे वह रचनावाद पर अधिक जोर देता है NCF 2005 बिना बोज की सिक्षा देने का वदा करता है तो बड़न नहीं होनी चाहिए तो ये क्या है NCF 2005 को ये कथन कहता है कि NCF 2005 बिना बोज की सिक्षा देने की वदा करता है अब देखतें NCF 2005 मोटी मोटी पुष्टकों की सिक्षा को असफलता माना है अगर ये कहा जाए कि मोटी मोटी पुष्टकों की सिक्षा को असफलता माना है तो किस NCF के दुरान ये कहा गया है तो आपको याद रखना है कि NCF 2005 के तहत में ये कहा गया है कि मोटी मोटी पुष्टकें को सीक्षा को असफल बना देता है NCF 2005 के अनुशार कच्छा में पस्रा हुआ सनर्टा अधिगम का सुचक है तो ये भी NCF 2005 का कथन काता है डंडे के डर से देवस्था स्थापित हो सकता है पर अनुशासन नहीं बना सकते तो ये क्या काता है ये NCF 2005 की अवधारना को दिखाता है पिछले कुछ वर्सों में इस्कूल के बस्ते का वजन तो बड़ा है पर गुनवता सिक्षा नहीं है तो ये क्या काता है ये भी काता है कि ये आपका NCF 2005 इस पर अभेलना करता है अधिगम स्वभाव से सक्री और समाजी के ये कौन काता है NCF 2005 काता है बालकंद्रित शिक्षा सास्त्र का अर्थ बच्चों की आवाज है ये उनके अनुभाव को देना है ये कौन बता रहा है ये आपके NCF 2005 बता रहा है NCF 2005 लिंग पुर्वाग्रह का बिरोध करता है तता बालक बालिकाओं को भूमिकाओं में रखने पर जोड़ देता है ये NCF 2005 बताता है अधिगम एक अन्ते क्रियात्मक प्रिक्रिया है तता इसमें बेसकों के साथ काम सहपाथियों के साथ बिचार, बिमर्ष करना, आदी अत्यन्त लाबदाय कौन बताते है तो NCF 2005 बताते है अब दुसरा काथन को देखेंगे कि सिक्षक एकमारक दर्शक, सुविधा, परदाताव, सुभम करता और उत्प्रेरक है जो क्या करते है वो बिध्यार्थियों को क्या करते है सिर्जन के लिए प्रोटसाहित करते है तो ये आपका NCF 2005 बता रहा है दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक अबस कीज़े चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरूर करे नियो अपडेट पने के लिए NCF 2005 बिवेचनात्मक सिक्छा सासर पर जोड देता है क्योंकि बिवेचनात्मक सिक्छा साथ राजनितिक समाजिक आर्थिक पहलूँआ पर आलोचनात्मक द्रिष्टी कौन को विकास करता है ग्यान कोई तयार माल नहीं है इस सभी को याद रखेंगे बच्चे कोई कोरी पटियों नहीं है या कई अनिभावां के साथ इसकूल में पर वेश करता है सिखने और सिखाने में अस्थानी ग्यान वा समाजिक परिवेश को महतपूर्ण माना है बच्चों को प्रस पुछने के लिए प्रत्साहिक क्या जाना चाहिए अगर इस वीडियो को पूरे अंत तक आप देख लेते हैं तो पूर्ण है कि आप असी नमर से पलस कर पाएंगे यह पूर्ण गारेंटी है अब कता है कि NCF 2005 में चार छेत्रों में बिसिस ध्यान आकरसित क्या जाना कला सिक्षा, कार सिक्षा, स्वास्ति उंग सारीक सिक्षा तथा अतिस सिक्षा NCF 2005 के दस्ताविजों में भासा के लिए दूई भासिकता का बहुभासिकता का समर्थन करता है बच्चे इसको जीवन की सुरुवात के पहले से भासा के जटिलता और नियुमों को आत्म साथ करने की छमता को रखता है दोस्तों पहले पड़े सीटेट पोजेटिव टेगवड से अब देखते हैं पोजेटिव टेगवड नहीं अब निगेटिव टेगवड को देखते हैं कि आखिर कौन-कौन से निगेटिव टेगवड है जो इसको देखने के बाद ये आंसर गलत होता है अगर मानवी कृत परिछन रहे दोस्तों तो याद रहे वो आपका नेगेटिव होता है वो आंसर आपके लिए नहीं होगा अगर वेतन और अभिहास की बात रहे तो वो भी आंसर आपके लिए गलत होता है इसे याद रखें वेक्तिक भीनता में असा मानता ये भी आपके नेगेटिव टेगवर्ण है ये गलत रहता है अंसर इसको याद रखेंगे अब है बाहियों प्रेर्णा यानि बाहरी प्रेर्णा से जुड़ना ये नहीं है लेकिन अगर ऐसा टेगवर्ण रहे ये भी आपके नेगेटिव टेगवर्ण है लालच अगर बच्चे को लालच देकर पढ़ाते है तो वो आपका नेगेटिव टेगवर्ण है दो भी द् नबीदे हम भाइ